प्राचीन Olympics का महान मुक्केबाज रोड्स का Diagoras अपनी हिम्मत और आत्मसम्मान के लिए मशहूर था। कहा जाता है कि अपने विजय काल के काफी अरसे बाद उसे Olympia में दर्शकों के सामने लाया गया। दर्शकों को उससे बेहद लगाव था। उन्होंने Diagoras से विनती की कि वो अपना नश्वर शरीर त्याग कर माउंट Olympus पर देवताओं के संग जा बैठे। ये सुनते ही उसने अपना सिर झुकाया और मौत की नींद सो गया। शायद इसीलिए उसे इतिहास का महानतम खिलाड़ी माना जाता है। Fermín Cacho, Spain, Olympic विजेता, एक हज़ार पाँच सौ मीटर, Barcelona उन्नीस सौ बानवे।
Aquí ahora creo que, que lo están viendo ahora son otros, ¿no?
खेलों में भाग लेना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जीत के लिए कोशिश करना भी जरूरी है।
Se va más ahí. Participar sí, está bien, pero lo que se busca es ganar. Yo creo que por eso la Olimpiada tiene ese algo especial.
यही बातें हैं जो Olympics को इतना खास बना देती हैं।
Alberto Juantorena, Cuba, दोहरा Olympic चैंपियन, चार सौ और आठ सौ मीटर दौड़, मॉन्ट्रियल उन्नीस सौ छिहत्तर।
Yo creo que sí, yo, yo creo que no hay ninguna manifestación en el mundo que pueda aunar tanta voluntad, ni tanta alegría, ni tantas
खेलों का कोई भी और अवसर इतना हर्ष, इतनी खुशी नहीं उत्पन्न करता। सचमुच Olympics नायाब है।
cuestiones excepcionales como una Olimpiada.
Sebastian Coe, Great Britain, दोहरा Olympic खिताब, सन अस्सी और चौरासी में पंद्रह सौ मीटर की दौड़।
Ever since I started running and was old enough to have a perception about what the sport was about, the, the Olympic Games was the only thing you ever wanted.
जब से मैंने दौड़ना शुरू किया और जब से मुझे खेलों के बारे में सोचने की समझ आई, मेरा सिर्फ एक ही लक्ष्य बन गया, Olympics खेल।
Olympic के आदर्शों का क्रीड़ा जगत में एक अनूठा ही स्थान है। निष्पक्ष और बराबरी में प्रतियोगिता, सर्वोत्तम बनने की चेष्टा, भाग लेना, खेल भावना और अंतर्राष्ट्रीयता, इन सब से मिलजुल कर जन्म लेती है ओलंपियता, जिसे हम महसूस तो कर सकते हैं पर पूरी तरह समझ नहीं पाते। निष्पक्षता और बराबरी के आदर्श को कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। Olympic आंदोलन के जन्मदाताओं की क्रीड़ात्मक विरासत की जड़ें इंग्लैंड के हैनली रॉयल रेगाटा जैसे अवसरों की अव्यावसायिक भावना में थी। अमेच्योरिज्म की भावना की नींव वर्ग भेद की भावना में पड़ी। एक संभ्रांत वर्ग जो कि सिर्फ आनंद उठाने के लिए प्रतियोगिताओं में भाग लेता था और दूसरा व्यावसायिक वर्ग जो कि ऐसे मौकों से धन कमाता था। प्रोफेशनल खिलाड़ी का पलड़ा भारी रहेगा मानकर उन्हें Olympics में भाग नहीं लेने दिया जाता था। अव्यवसायिकता के नियम या एमेच्योर कोड Olympics के नियम बने बैठे थे। शायद ये ठीक नहीं था। उन्नीस सौ बारह के स्टॉकहोम खेलों में जिम थोर्प ने पेंटाथलॉन और डिकैथलॉन दोनों जीतकर पूरी दुनिया को अचंभे में डाल दिया। लेकिन फिर पता चला कि उन्होंने कुछ समय पहले धन लेकर माइनर लीग बेसबॉल खेला था। उनसे उनके पदक छीन लिए गए। बाद में उन्हें चैंपियन का खिताब लौटा तो दिया गया, परंतु उससे कई साल पहले उस महान खिलाड़ी की मृत्यु हो चुकी थी।
जिम थोप से जुड़े विवाद के करीब साठ साल बाद भी Olympic के नियम प्रोफेशनल खिलाड़ी होने को जुर्म मानते रहे और इस बार इससे खतरा था Austria के Karl Shranz को।
Je nachdem. Okay, gut, danke, wieder.
Shranz को दुनिया के महानतम स्कीयर्स में गिना जाता है। उन्नीस सौ चौंसठ में इंसब्रुक के जायंट स्लालोम में चांदी का पदक हासिल करने के बाद उनसे सन बहत्तर के सपोरो शीत Olympics के तीनों अल्पाइन स्पर्धाओं में जीत की उम्मीद की जा रही थी। पर जैसे जैसे Olympic मशाल उत्तरी जापान की सड़कों को रोशन करती आगे बढ़ती रही, श्रांस द्वारा विज्ञापनों में हिस्सा लेने को गंभीरता से देखा जाने लगा।
Ich habe bis zum Schluss nie geglaubt, dass ich also <laughs> disqualifiziert werden könnte, weil ich einfach äh, geglaubt habe, dass das Olympische Komitee und die, die Olympische Bewegung so stark ist, dass es äh, nicht äh, darauf ankommen kann, ob ein Mann mehr oder weniger verdient, ob er besser oder schlechter ist, sondern nur als Gesamtes.
मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुझे अयोग्य करार दिया जाएगा। मैं सोचता था कि Olympic committee और Olympic आंदोलन में सच्चाई का सामना करने की क्षमता है। क्या फर्क पड़ता है कि एक स्कीयर दूसरे से कितना कम या अधिक कमाता है? अगर मुझ पर सवाल उठाए जा रहे थे तो पूरे स्कीइंग पर ही सवाल उठाना जरूरी था।
Und den Skisport als, den Skisport als Gesamtes konnte man ja nicht in Frage stellen.
जब Austria की टीम उद्घाटन समारोह में सामने आई तो उसमें श्रांस नहीं था। विज्ञापनों से उसकी आय को देखते हुए उसे प्रोफेशनल करार दे दिया गया था।
मेरे हिसाब से अंतर्राष्ट्रीय Olympic committee किसी को अयोग्य घोषित नहीं करती।
Incidentally, the International Olympic Committee does not disqualify competitors.
नियमों को तोड़कर खिलाड़ी खुद ही अयोग्य हो जाते हैं।
They disqualify themselves by violating the rules.
I O C के अध्यक्ष एवरी ब्रुंडेज की ऐसी टिप्पणियों से ऑस्ट्रियन टीम नाराज हो उठी। खेल तो शुरू हुए, परंतु श्रांस की वापसी पर उसे किसी हीरो जैसा अभिनंदन मिला। उधर जापान में स्विट्जरलैंड के बर्नहार्ड रूसी ने श्रांस के ना होने का पूरा फायदा उठाते हुए ढलान प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीत लिया, परंतु विवाद उसे भी घेरेगा क्योंकि उसने भी कुछ विज्ञापनों से पैसे कमाए थे। अव्यवसायिकता या एमेच्योरिज्म का नियम पुराना पड़ चुका था। उन दिनों से इस नियम को त्याग कर खेलों को ओपन बना दिया गया है।
Ich freue mich auch ganz besonders, dass also meine Idee, dass die Besten bei den Olympischen Spielen teilnehmen dürfen, gefruchtet hat und dass es heute so ist, dass alle teilnehmen können.
मेरा सपना कि Olympics में दुनिया के बेहतरीन खिलाड़ी भाग लें और अमेचर और प्रोफेशनल का भेदभाव न रहे, इसके सच हो जाने पर मुझे खास खुशी है।